सूजी की मीठी खस्ता और कुरकुरी मठ्रियों को घर पर ही बनाईए और स्वात से खाईए सूजी की ये मठ्रियां बनाने में बहुती ज़्यादा आसान तो होती ही है साथ ये खाने में बहुती ज़्यादा स्वाधिस्ट भी लगती है तो सूजी की इन मठ्रियों को बनाने के लिए यहाँ पे एक बरतन में ले लिया है मैंने एक कटोरी भर के सूजी तो मैं यहाँ पे बारीक वाली सूजी ले रही थी अगर आपके पास बारीक सूजी है तो अच्छा है अगर नहीं है तो कोई बात नहीं आप मोटे रवे को grinder jar में एक बार चला लीजेगा साथी लिया है मैंने एक कटोरी भर के नॉर्मल गेहुं का आटा वही आटा जिस्ते हम रोटियां बनाते हैं वही आटा लिया है मैंने साथी ले रही हूं मैं एक कटोरी भर के पॉड डु शुगर तीनों ही चीजों को एक बार कर लूँगी mix उसके बाद लिया है मैंने यहां से दो से तीन बड़े चम्मत सफेद तिल तिल भी मिला लूँगी साथ ही लिया है मैंने आदा कटोरी भर के refined oil अगर आप यहां पे refined oil का more नहीं डालना चाहते हैं आपको देसीगी डालना है तो कोई बात नहीं आप यहां पे देसीगी भी ले सकते हैं पर आप जो भी लें हलका सा गुन गुना करके ही लें तो यहां पे सभी चीजों को अच्छे से एक बार कर लूँगी मैं mix उसके बाद लिया है मैंने यहां पे थोड़ा सा दूद क्योंकि हम इस डो को तैयार करेंगे दूद के साथ तो मैंने यहां पे normal room temperature का ही दूद लिया है थोड़ा थोड़ा करके मैं इसमें दूद मिलाती जाऊंगी और एक अच्छा सा smooth सा डो कर लूँगी तैयार तो जितने दूद की आपको आवश्यक्ता है आप उतना ही लीजेगा तो मैंने यहां पे दूद डाल के डो को अच्छे से तैयार कर लिया है साथी इसको rest पे रख दूँगे मैं 10-15 मिनट के लिए ताकि यह सूजी हमारी अच्छे से full जाए यह देखिये हमारा कितना perfect और अच्छा सा डो बन के हुआ था तैयार डो को मैंने एक बार हातों से और मसल लिया है उसके बाद मैं यहां पे बेलूँगी मठरिया तो मैंने मठरियों को अच्छे से बेल लिया था एक कटर मेरे पास तो ढखकन था अगर आपके पास कटर है तो कोई बात ने आप कटर की help से इसको कट कर सकते हैं इसको अच्छे से कट करने के बाद अब मैं एक फोक की help से इसको कर दूँगी प्रिक ताकि हमारी मठरिया जो हैं फूले नहीं और एक अच्छे सी खस्ता और कुरकुरी मठरियां सिक्के हों तयार तो मैं यहाँ पे धीरे धीरे करके सभी मठरियों को थोड़ा-थोड़ा करके बेल के कर लूँगी तयार इनको पहले ही मैं सारी मठरियां तयार करके मैंसे में Refined Oil, ओईल को सिर्फ गरम कर लूंगी, हलका सा ही, जादा तेज आच पे हम इनको फ्राई नहीं करेंगे, हमें Low Flame पर ही तेल को गरम करना है, तेल को गरम हो जाने पर धीरे धीरे करके इन मठ्रियों को हम इस तेल में डालते जाएंगे, इनको हलका हलका Low Flame पर ही हम फ् इसलिए इसको हम अग्दम low flame पे ही, हल्का हल्का सुनहरा होने तक ही fry करेंगे, और इनको जल्दी से तेल से निकाल भी लेंगे, क्योंकि अगर आप इनको थोड़ा सा भी तेल में रहने देंगे, ये बहुत ही जादा dark हो जाएंगी, और फिर इनका वोस्वाद नहीं आएगा जो आना चाहिए तो मैंने यहाँ पे धीरे धीर करके सूजियों को अलट पलट करते वे अच्छे से फ्राई कर लिया था गोल्डन ब्राउन होने तक लाइट गोल्डन ही रखा है और साथी मैंने अब इनको फ्राई करके निकाल लिया है रिफाइंट के अंदर से इसी तरह मैं अपनी सारी मठ्रियों को सेख के कर लूँगी तैयार ये देखिए हमारी मठ्रियां सिख कर आ चुकी हैं पलेट में तो आप भी इन मठ्रियों को इस बार तीजबे अपने हातों से ही बनाईएगा और बनाकर खाईएगा आपको ये मठ्रियां बहुत ही जादा स्वादिस्ट लगेंगी यकीन माने आप तो आपको हमारी ये आज की रेसिपी कैसी लगी प्लीज हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा हमारे चैनल को लाइक कीजेगा शेयर कीजेगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा